तो आप लोगों का स्वागत है हमारे R B official zero seven में। आज हम लोग फिर से एक न्यू recruitment के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो government of India ministry of communication department of post के लिए यहाँ पे gds के लिए notification आउट किया गया है। जो भी कैंडिडेट को आपको यहाँ पे इंडियन पोस्ट ऑफिस में आपको apply करना है तो आपका notification आउट हो चुका है, आप apply कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका notification 20/5/2023 को ही आपका यहाँ पे रिलीज कर दिया गया था। उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन मोड से आप इस फॉर्म के लिए apply कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका gds पोस्ट के लिए यहाँ पे notification आउट किया गया। फिर ये ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए, फिर असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए और ब्रांच पोस्ट ऑफिस के लिए यहाँ पे 2023 के लिए आपका notification आउट किया गया। जो भी कैंडिडेट को apply करना है आप W W dot Indian post office online dot G O V dot in में जाकर आप इस फॉर्म के लिए apply कर सकते हैं। उसके बाद आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन 22/5/2023 आज से आपका यहाँ पे देख सकते हैं 22/5/2023 आज से आपका एक्टिव लिंक हो चुका है। जो भी कैंडिडेट को apply करना है तो आज से आप इस फॉर्म के लिए apply कर सकते हैं। उसके बाद जो भी कुछ भी दिक्कत होता है आपको एडिट करना है तो आप 12/5/2023 से लेकर आपका 14/6/2023 तक आप इस फॉर्म के लिए आप एडिट और सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका दिया गया है एज और कैटेगरी वाइज आपका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है सैलरी। यहाँ पे बीपीएम के लिए आपका ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए आपका 12,000 से 29,380 तक आपका यहाँ पे दिया जाएगा आपका सैलरी। फिर असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए आपका 10,000 से लेकर आपका 24,470 पी एफ तक आपका यहाँ पे सैलरी दिया जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका एज लिमिट और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे मिनिमम एज आपका 18 यहाँ कंप्लीट हो जाना चाहिए। उसके बाद मैक्सिमम आपका 40 और एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पे आपका पोस्ट ऑफिस के रूल के अनुसार से आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपका दिया जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका कैटेगरी वाइज आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। एस सी एस टी के लिए आपका यहाँ पे 5 ईयर का आपका एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। फिर ओ बी सी के लिए आपका 3 ईयर का, फिर ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पे नो एज रिलैक्सेशन आपको मिलने वाला। पी डब्ल्यू डी के लिए आपका 10 ईयर का, P W D plus O B C है तो आपका 13 ईयर का। उसके बाद P W D S C S T के लिए कैटेगरी में आते हैं तो आपका यहाँ पे 15 ईयर का आपका एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। उसके बाद जो भी कैंडिडेट एज रिलैक्सेशन चाहते हैं उसके लिए आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट आपको इशू करवाना होगा, उसके बाद ही आपका यहाँ पे एज रिलैक्सेशन मिलेगा। इसी प्रकार से एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे टेंथ पास आउट है तो आप इस फॉर्म के लिए apply कर सकते हैं। कोई भी यूनिवर्सिटी से टेंथ या ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन पास आउट है तो आपका और लोकल लैंग्वेज आपको यहाँ पे कंपलसरी आपको आना चाहिए। इसी प्रकार से अदर एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे मांगा गया, आपका यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज आपका आना चाहिए। उसके बाद आप साइकिलिंग, आपका साइकिलिंग का नॉलेज आना चाहिए। फिर इसी प्रकार से आपका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है।
उसके बाद यहाँ पे आपका दिया गया है आपका डेट और कैटेगरी वाइज आपका यहाँ पे डेट इशू किया गया है। जो भी कैंडिडेट को अप्लाई करना है उसी प्रकार से आप notification को चेकआउट करके आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको Official website W W dot Indian post office online dot G O V dot in में जाकर आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप सिंपली चेकआउट करके आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आज से आपका notification आउट हो चुका है और notification बीस को ही रिलीज हो चुका था और आज से एक्टिव लिंक हो गया है। जो भी कैंडिडेट को अप्लाई करना है आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है, ऑल इंडिया ओवर कहीं से भी आते हैं तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला, ओनली मेरिट से आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। ठीक, जो भी कैंडिडेट का यहाँ पे आपका कटऑफ जितना जाता है उसी प्रकार से आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। उसी प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रेड बाई और ग्रेड पॉइंट आपका यहाँ पे दिया गया है। जिस प्रकार से आपका यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन और जितना मार्क्स आपका टेंथ या ट्वेल्थ में जितना भी मार्क्स है टेंथ के अनुसार आपका यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ पे आपका ए वन के लिए आपका ten nine point five C G P A या आपका परसेंटेज इतना है तो उसी प्रकार से यहाँ पे आपका काउंट किया जाएगा। इसी प्रकार से आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे आपका यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ आपको यहाँ पे लिया जा रहा है और मेरिट से आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है और no exam only merit list से आपका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। उसी प्रकार से आपका सिलेक्शन होगा। उसी प्रकार से जो भी कैंडिडेट को अप्लाई करना यहाँ से चेकआउट करके आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका बीस पेज का यहाँ पे आपका notification आउट किया गया। मैं आपको जो भी इम्पोर्टेंट बात हूँ मैं आपको बता दिया हूँ कि आपको यहाँ पे आपका पोस्ट ऑफिस की ओर से आपका बम्पर भर्ती निकाला गया है और गवर्नमेंट जॉब रहने वाला है। ओनली मेरिट के अनुसार आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा, आपका एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। जितना मार्क्स आएगा आया है उसी प्रकार से आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और भी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा या कोई परेशानी होती है तो हमें comment कीजिएगा, मैं आपको अप्लाई करने का प्रोसेस बता दूंगा। सिंपली चेकआउट करके आप अप्लाई कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.